तो जी हां दोस्तों सिर्फ आपका एक निरने आपका सिर्फ एक डिसीजन जो है वो आपको नहीं बलकि आपकी आने वाली पूरी की पूरी जनरेशन को पूरी पीडियों को आपकी आने वाली पूरी नसलों को जो है वो सिक्योर करने वाला है वो सुरक्षित करने वाला है दो सिर्फ 97 डॉलर दे करके आप अपनी पूरी लाइफ को सेव कर सकते हैं दोस्तों और आप सोज भी ने सकते कि किस लेवल की कमपणी ओन पैसिव यह मैं तो कह रहा हूं दोस्तों लेकिन मेरे अलावा आज की डेट में मैं तो एक जो है यूटूब पे वीडियो बनाता हूं और मैं जो है ओन पैसिव के अलावा जो है मैं इसके पहले बहुत सारे MLM प्लान किये हैं बहुत सारे काम किये हैं लेकिन दोस्तों जो निरन है मेरा था यह 97 डॉलर का मेरी लाइफ का सबसे बेस्ट डिसिजन साबित हो रहा है और हैरानी की बाती है कि मुझे एक रुपिया भी सेव करने वाला है दोस्तों यह मैं तो कह रहा हूँ लेकिन इसके अलावा जो मार्केटिंग के बड़े बड़े दिगज है इंटरनेट मार्केटिंग के बड़े बड़े दिगज है उनका यह मानना है कि आने वाले समय में कमपनी यूनिकॉन नहीं बलके सुपर यूनिकॉ डॉलर दे दिया भाई तू आया आपके किसी दोस्त आया उसने आपके जबरदस्ती इसके अंदर डाल दिया उसका भी धन्यवाद कीजे दोस्तों आपने अपना डिसीजन लिया आपने अपना खुद का निर्णे लिया उसके लिए आप जो है अपने आपको थेंक्यू बोले क्योंकि आपका खुद का निर्णय था उस आदमी का धन्यवाद कीजे जिसने आपको on passive में लेकिया आया है कहीं लोग ये वीडियो देखेंगे हसेंगे कुछ लोग नेगेटिव कमेंट्स करेंगे लेकिन दोस्तों असल में जो उनको पूरा exactly कहानी पता ही नहीं है on passive की जो back end पे काम चल रहा है कोई बोलेंगे कि आपको कैसे पता है दोस्तों ये question answer mind में जो बहुत सारी चीज़ें चलना ऐसा वैसा क्यों हो किस प्रकार से इसके बज़े अगर आप ये इस चीज़ में ध्यान लगाएं कि आप जो 97 डॉलर देंगे उससे बस आप ये देख सकते हैं दोस्तों ये आपकी आने वाली पूरी पीडियां अगर सुरक्षित हो रही है तो इससे बड़ा क्या हो सकता है दोस्तों एक चीज़ और मैं बता दूँ कि ओन पैसिव दुनिया में अकेला और एकलोता ऐसा प्लेटफॉर्म है पहली बार दुनिया में आया है ऐसा प्लेटफॉर्म जिसको शायद किसी ने सपने में भी नहीं सोचा होगा और जो है ओन पैसिव को जो एश मुफारे लेक करते हैं जो इस टाइप के MLM को लोग ले करके आ जाते हैं और दूसरे के पैसे का घलत इस्तेमाल करते हैं यह ओन पैसिव में ऐसा बिलकुल भी नहीं है दोस्त यह वीडियो देखने के बाल में आपको हो सकता है कि ऐसा लगे कि आदमी बेवकूफ है या यह बेवकूफ ब आपकी जिगा और पैसे में आपको फाउंडर बनने का मौखा ना मिले बहुत कम समय बचा है क्योंकि कमपनी सौफ लॉंच और फिर लॉंच की प्रोसेस में आई की तो शायद आप हो सकता है कि इसमें कस्टमर बन करके आएं लेकिन आपको वो वैनिफिट नहीं होने वाला हैं वो हमेशा अलग सोच से चलते हैं लेकिन यहाँ पर मैं कॉर्परेट सेक्टर के लोगों की बात कर रहा हूँ यहाँ पर मैं आईटी सेक्टर के लोगों के बात कर रहा हूँ यहाँ पर मैं ऐसे लोगों की बात कर रहा हूँ जो अल्रेडी इंटरनेट मार्केटिंग के बिलेनियर मिलेनियर लोग हैं वो क्यों आए हैं उन पैसे में क्या उन्हें पैसे की जरूरत थी बिल्कुल नहीं पैसे के अलावा यहां पे जीवन में बहुत कुछ है दोस्त पैसा आप तो कमा रहे हो लेकिन आपकी वज़ा से जब कहीं लोग कमाएंगे न और आपकी साथ आना चाहते most welcome मैंने description में अपना link दे रखा है मैंने अपनी टीम वाले और जो भी है उनका link दे रखा आप जुड़िये हमारे साथ आईए आपको जिस किसी ने भी बताया उनके साथ ही आए आपको जिस किसी ने बताया जहां कहीं भी बताया है आप on passive का सिर्फ हसा बन पक्के से बोल सकता हूं कि आज से एक साल बाता जब कहानी उठा करके देखेंगे तो on passive अपने एक अलग ही रूप में होगा फिर उस वक्त आपका mind चलेगा कि यार काश मैंने उस वक्त जो है on passive को समझा होता तो बहतर यही है दोस्तों कि यह मैं नहीं कह रहा हूं यह मेरे शब्द नहीं है बलके मेरे शब्द के अलावा उन लोगों के शब्द है जो अल्रेडी इंटरनेट मार्केटिंग के इंटरनेट के बड़े बड़े दिगज लोग है उनका यह मानना है कि on passive इतना बड़ा है तो दोस्तों आपका सिर्फ एक निरने 97 डॉलर का आपकी जीव देखिए मैं यही बताता हूं कि जब भी हम कोई नया काम करते हैं तो हम अपने खुश ऐसे बंदों से पूछते हैं जो हमारे कुछ खास होते हैं जिनको कुछ नॉलेज ही नहीं हम उनसे पूछते हैं आपको भिरसे में बोलूँगा जो दिल में हो वही काम कीज़े दोस्त मैं बोलता हूं बार बार बोलता हूं कि जो है बहुत सारी चीज़े होती हैं आपको जो भी लगता है मतलब आपको लगता है कि यह ऐसा है वैसा माइन में बहुत ही आपका दिमाग चलनी पा रहा है तो आप अपने दिल की आवास सुनना आपको लगेगा कि यह वाकई में अगर आपके दिल में होता है कि मुझे ओनपैसिव करना है तो आपको यह ज़रूर करना चाहिए आप कीजिए study कीजिए देखिए ओनपैसिव को लेकिन इतना लेट मत कीजिए कि मतलब आप मतलब जो बोल सकते हैं कि अगर निकल चुकी है और अभी रुकी हुई है अभी ओन पैसिव की ट्रेन रुकी हुई है जस्ट हमें उसी रुकी हुई ट्रेन का फाइदा उठाना है क्योंकि जब यह चलके धीरे धीरे अगले कुछ प्लेटफॉर्म पे आगे बढ़ने लग जाएगी और फिर वो stop होगी पिर वो non stop हो जाएगी तो फिर उस पर चड़ पाना impossible होगा तो दोस्तों अभी मौखा है मौखे पे चौका मारिए सही निरने लीजिए दिल की आवाज सुनिये और बिल्कुल आप आना चाहते हैं तो most welcome हमारे साथ मैंने description में link दे रखा है इसके अलावा जो है आप किसी ने भी आपको on passive के बारे में बताया है तो please जाईए क्योंकि यहाँ पर आपका नहीं बलकि आपकी आने वाली कई जनरेशन का यहाँ पर मामला है ओके गाईज वीडियो अच्छा लगए तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए